प्रणाम जी, राम राम, सत्य सनातन धर्म की जय। आप लोग JK Media देख रहे हैं और जो भी दर्शक इस वीडियो को बाद में भी देखेंगे उनको भी मेरी तरफ से राम राम। देखिए, अब आने वाले दिनों में मैचेस आने वाले हैं। 30 अगस्त से जो है इंडिया, श्रीलंका और पाकिस्तान की सीरीज शुरू होने वाली है, जिसको देखते हुए नज़रें भारत के ऊपर है कि ये सीरीज भी भारत जीते, और जीते क्यों ना, क्योंकि आज इंडिया के पास इतने धुरंधर प्लेयर हैं और सबसे बड़ा प्लेयर तो Virat Kohli है ही इस समय। और जहां पर Virat Kohli हो तो वहां पर दूसरी टीम को बड़ा सोच समझ के खेलना पड़ता है और बड़े सारे लोगों को कई बार इस चीज़ का जवाब दिया भी है Virat Kohli ने, और मुझे पता है कि इस बार भी Virat Kohli जो हैं इस बात का जवाब ज़रूर देंगे। Virat Kohli ने एक आज स्टेटमेंट जारी किया है जो कि बेंगलुरु में कुछ पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा है कि उन्हें आज भी encounters पसंद हैं, और साथ ही में उन्होंने कहा कि encounters भी टॉप टीम्स जो वर्ल्ड की हैं उनके साथ उन्हें encounters पसंद है। और साथ ही में उन्होंने कहा है कि World Cup का जो उनका ख्वाब है शायद उनसे ज़्यादा कोई और नहीं देखता है। तो एक बड़ा, एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट है जो Virat Kohli ने एकदम से इस सीरीज़ के स्टार्ट होने से पहले ही दी है। तो मुझे लगता है कि एक किस्म का ये एक बहुत बड़ा जवाब भी है पाकिस्तान को भी, कि पाकिस्तान भी समझ जाए कि भैया Virat Kohli है वहाँ, क्योंकि कई लोग बड़े हिमायती हैं पाकिस्तान के, पाकिस्तानों के, पाकिस्तान के प्लेयरों के। तो मैं आपको बता दूं, जहां पर भारत खड़ा होता है ना, तो वहां पर कोई पाकिस्तान वाकिस्तान नहीं खड़ा होता है। और इस बार की जो सीरीज़ है वो भी भारत जो है जीत के ही दिखाएगा। मैं आपको बता दूं कि जो एशिया कप 30 अगस्त से शुरू होने वाला है पाकिस्तान, श्रीलंका और भारत के बीच में, उसके अंदर बड़ी जो स्टेटमेंट आज Virat Kohli दे गए हैं और उन्होंने कहा है कि उन्हें एनकाउंटर पसंद है और वो भी बड़ी बड़ी टीमों के साथ, और उनसे ज़्यादा World Cup कोई और सपना नहीं देखता World Cup जीतने का। तो सच भी है, Virat Kohli आज एक ऐसे प्लेयर बन चुके हैं जो आज संसार भर में जिनका डंका बजता है, और डंका ऐसे ही नहीं बजता। Virat Kohli जो है एक ऐसी शान है हमारे भारत की, जहां पर आजकल नीरज चोपड़ा का सिक्का चल रहा है और नीरज चोपड़ा ने भी लगातार बता दिया है कि भैया जो नीरज चोपड़ा है उससे आगे भी कोई प्लेयर नहीं है, और भारत को एक बार फिर से स्वर्ण पदक जितवाया है नीरज चोपड़ा ने। वहीं दूसरी तरफ क्रिकेट की बात करें तो Virat Kohli is best, और ईस्ट और वेस्ट आता है ना कई बार, कोहली is best. तो Virat Kohli ने एक बार फिर से बेंगलुरु में ये स्टेटमेंट दी है, और ये स्टेटमेंट जो प्रतिद्वंदी टीम है पाकिस्तान और श्रीलंका के लिए है कि भैया सोच समझ के ही खेलिएगा और सोच समझ के ही यहाँ पर इनके साथ इस एशिया कप के मैच में आइएगा, क्योंकि जो मर्जी प्लेयर हों पाकिस्तान के, Virat Kohli के सामने नहीं टिकने वाले। और Virat Kohli के साथ पूरे देश की जो है दुआएं हैं, सभी देशवासियों की प्रार्थनाएं हैं Virat Kohli के साथ। और Virat Kohli ने जितने भी अभी रिकॉर्ड्स बनाए हैं वो रिकॉर्ड्स वैसे ही कोई नहीं बना सकता। और वो एक दो एक दो यूट्यूबर्स है ना पाकिस्तान के, वो मैंने पहले भी उनको नाम दिया था, वो हैं एक दो यूट्यूबर, छपरी यूट्यूबर, वो Virat Kohli के आगे बता रहे थे बाबर को, जो बाबर आजम है पाकिस्तान का, उसको बड़ा आगे बता रहे थे। तो Virat Kohli ने यूट्यूबर्स की सहायता नहीं ली जो बाबर आजम लेता है। Virat Kohli ने रिकॉर्ड बनाकर यूट्यूबर्स को और उनके बाबर आजम को मुंह तोड़ जवाब दिया है। और मैं तो चाहूंगा इस वीडियो में सभी लोग जो हैं Virat Kohli की प्रशंसा में अपनी तरफ से भारत के लिए और Virat Kohli के लिए, इंडियन टीम के लिए नाम लिखें और कमेंट में लिखें। हाँ, मुझे पता है कई लोगों को परेशानी होगी और वो शुरू हो भी गई है स्पोर्ट्स में वगैरह वगैरह। यार जो मर्जी हो, हमने तो भारत को ही सपोर्ट करना है, सीधी सी बात है। चाहे कोई भी टीम के पास कोई भी प्लेयर हो, हमें उसे कोई लेना देना नहीं है, हमें अपने प्लेयरों के साथ लेना देना है और हम अपने प्लेयरों को ही सपोर्ट करते हैं। हमारे प्लेयर ही सबसे बढ़िया हैं, सबसे अव्वल हैं और हमारी टीम ही सबसे अव्वल है। इसीलिए बड़ा मज़ा आता है जब लोग लिखते हैं भारत टीम के बारे में, इंडिया के बारे में, तो बड़ा अच्छा लगता है। और हमारे एक मित्र लिख रहे हैं कि उमरान मलिक, हाँ उमरान मलिक के लिए तो मैं भी हमेशा प्रार्थना करता हूँ कि उमरान मलिक जैसा प्लेयर हमें मिला है और मेरे अच्छे मित्र भी हैं उमरान मलिक। तो उमरान मलिक को जल्द से जल्द आ, अच्छी पारी मिलनी चाहिए खेलने के लिए। और सच में अब देखिए, अब कमेंट्स शुरू हो चुके हैं आना और बड़ा मज़ा भी आ रहा है कि Virat Kohli के लिए लिख रहे हैं जिंदाबाद और ग्रेट पर्सनैलिटी, बिल्कुल सही कहा आपने। और मैंने कहा ना एक दो को प्रॉब्लम होगी, देख लो आ गया पाकिस्तान का झंडा लेकर, होगी उनको प्रॉब्लम होगी, मुझे पता है। दुखती रग पर जब मैं थोड़ा सा आ, उसको छेड़ता हूँ तो तकलीफ़ तो होगी ही, तो कोई बात नहीं। वैसे मुझे लगता है कि ऐसे लोगों को जो हमारी वीडियोस में पाकिस्तान के झंडे दिखाते हैं, उनको भारतीय झंडे हज़ारों की तादाद में भेजनी चाहिए इस कमेंट सेक्शन में और पता चलना चाहिए। बिल्कुल कोहली इज़ किंग और Virat Kohli के लिए जितना हो सके आप लिखिए, क्योंकि Virat Kohli बेस्ट है पूरे वर्ल्ड में, ऐसा प्लेयर नहीं आपको मिलेगा। और इतना बढ़िया प्लेयर मैं सच कहूँ तो बड़े ही बिरला ही पैदा होते हैं। और जहाँ पर जो हाईएस्ट रिकॉर्ड्स थे सचिन तेंदुलकर के, वो भी आज रिकॉर्ड जो है Virat Kohli ने तोड़ दिया है। तो Virat Kohli जैसा प्लेयर नहीं है यहाँ पर। तो जो जिसको भी लगता है परेशानी होती है, वो स्पोर्ट्स ये वो का बात करता रहे, मुझे उससे कोई लेना देना नहीं। लेकिन हाँ, मैं तो अपने देश की बात करूंगा और अपने ही प्लेयर की बात करूंगा। अपने प्लेयरों को ही आगे हम जितना हो सकेगा उनका ही जिक्र करेंगे और अपनी टीम का नाम लेंगे। आप लोग भी अपनी टीम का नाम लें। Team India is best, Virat Kohli is best. और वही है, Virat Kohli ने वही एक स्टेटमेंट जो बेंगलुरु में दिया है, वो स्टेटमेंट एक बड़ा ज़बरदस्त बयान है जिसमें उन्होंने साफ कह दिया है कि मुझे encounters पसंद हैं, और वो भी बड़ी बड़ी टीमों के साथ। और साथ ही में Virat Kohli ने यह भी कहा कि जो World Cup का सपना है ना, वो मेरे से ज़्यादा कोई नहीं देख सकता। तो ये स्टेटमेंट कोई छोटा मोटा स्टेटमेंट नहीं है, खास करके प्रतिद्वंदी टीम्स को अगर समझ आ रहा होगा तो एक बड़ा ज़बरदस्त स्टेटमेंट Virat Kohli द्वारा दिया गया है। और मैं ये कहूँगा कि बिल्कुल सही कहा राजीव जी ने कि Virat Kohli जो है लीजेंड है, बिल्कुल सही कहा। और बड़े ज़बरदस्त कमेंट्स भी आ रहे हैं और मैं सभी लोगों को बोलूँगा कि जितना हो सकता है Virat Kohli जी के लिए कमेंट्स करें, इंडिया टीम के लिए कमेंट करें, इंडिया जिंदाबाद लिखें और Virat Kohli जी के लिए जितना हो सके कमेंट्स करें, क्योंकि आने वाले दिनों में जो मैचेस होने हैं इंडिया, श्रीलंका और पाकिस्तान के बीच में, तो मैं तो प्रार्थना करूंगा भगवान श्री रामचंद्र जी से, भगवान शिव शंकर जी से कि भाई मैच तो World Cup इंडिया ही लेकर जाए और बाकी जितनी भी टीमें हैं उनको बाहर का रास्ता दिखाया जाए। भारत ही इस वर्ल्ड का जो एशिया World Cup है इसको जीते और इसमें जीत अपनी जो है दाखिल करवाए। तो फिलहाल आप लोग भी मेरे साथ प्रार्थना करें और हमारे प्लेयर्स के लिए जितना हो सकता है दुआएं करें, प्रार्थना करें, मन्नत मांगें, ताकि हमारी इंडिया टीम इस कप को जल्द से जल्द लेकर आए। बाकी जब मैचेस शुरू होंगे आपको अपडेट देंगे, लेकिन आज इस अपडेट का कारण ये था कि Virat Kohli का जो स्टेटमेंट है दिल जीतने वाला स्टेटमेंट है और सच में आज दिल जीत लिया Virat Kohli जी ने ये बात कह के। इसलिए ईस्ट और west, Virat Kohli is the best. Bharat माता की जय। सभी देखते रहें JK Media. सभी को राम राम, सनातन धर्म की जय। और मैं जानता हूं कि इस वीडियो में मैंने Virat Kohli जी का जिक्र किया है, तो पड़ोसी मुल्क भी इस वीडियो को देखेगा, तो पड़ोसी मुल्क को भी मेरी तरफ से राम राम और सनातन धर्म की जय। एक बार फिर से बोलता हूं पड़ोसी मुल्क के लिए सनातन धर्म की जय। धन्यवाद, राम राम।